Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ twin oily fishtail braid की वीडियो शेयर करूंगी। होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगे, क्योंकि ये जशन की वीडियो है। तो गाइस वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो गाइज़ मैंने जशन के बालों पर अच्छी तरह से ऑयलिंग कर दी है। मस्टर्ड ऑयल मैंने उसके बालों में लगाया और टेंगल्स भी मैंने अच्छी तरह से सारे रिमूव कर दिए हैं। ये वाली ब्रेड को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने सेंटर पार्टीशन किया, बालों को दो हिस्सों में बांट लिया है। टेंगल्स मैंने अच्छी तरह से रिमूव कर लिए हैं ताकि मुझे ब्रेड बनाने में कोई भी मुश्किल ना हो। तो आप अपने बेटी के इस तरह से हेयर स्टाइल कर सकते हैं, आप खुद ये वाली ब्रेड बना सकते हैं। बहुत ईजी है ये वाली ब्रेड बनानी और इसकी लुक इतनी ज़्यादा अच्छी आती है, इतना स्टाइलिश ये वाली ये वाला हेयर स्टाइल लगता है। अगर आप इसे किसी भी हेयर एसेसरी से डेकोरेट करेंगे या फिर किसी भी क्लिप वगैरह का यूज़ करेंगे तो ये वाला हेयर स्टाइल और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो गाइज़ देखिए, सबसे पहले मैंने स्क्रंचीज़ का यूज़ किया है, ये सिंपल रबड़ बैंड का। इससे मैंने पॉनीटेल को सिक्योर कर लिया है, पॉनीटेल मैंने बना लिया है। अब मैंने बालों को दो हिस्सों में बांट कर दोनों साइड से लेयर लेकर फ़िश टेल ब्रेड बनानी है। इस ब्रेड की लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है और मैं ये वाली ब्रेड बिल्कुल ऑयली बालों में बना रही हूँ। ऑयली बालों में तो इसकी लुक इतनी अच्छी आई, बालों में इतनी अच्छी शाइन थी कि ब्रेड बिल्कुल उसकी शाइन कर रही थी। मैंने पहले भी सिंगल ब्रेड की, सिंगल फ़िश टेल ब्रेड की वीडियो शेयर की हुई है। तो आज मैंने ट्विन ब्रेड्स बनाई हैं। बहुत ही सुंदर ये वाली ब्रेड्स लगती हैं। आप इस पर किसी भी क्लिप का यूज़ कर सकते हैं, किसी भी आर्टिफिशियल फ्लावर का यूज़ कर सकते हैं, तो आपकी जो ब्रेड है ना वो और भी ज़्यादा सुंदर लगेगी। जशन के बाल आप सबको पता है कि बहुत ज़्यादा लंबे हैं, बहुत ज़्यादा उसके बाल हैवी हैं, जिस वजह से ऑयलिंग मुझे करनी पड़ती है। आप चाहे तो ड्राई हेयर में भी सीरम का यूज़ करके ये वाली ब्रेड बना सकते हैं। तो देखिए ये वाली ब्रेड बनानी कितनी ज़्यादा इजी है, बस दोनों साइड से हमें पतली पतली लेयर लेते रहना है। जशन के बाल इतने लंबे हैं कि ब्रेड ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेती है, इतनी लंबी उसकी ब्रेड्स होती हैं। तो देखिए गाइज़, इस आसान तरीके से आप ये वाले ये वाला सुंदर हेयर स्टाइल कर सकते हैं। जशन के बालों में ऑयलिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि उसके बालों में टेंगल्स इतने ज़्यादा पड़ते हैं कि कॉम्बिंग तो मैं बिल्कुल भी उसके बालों में ड्राई हेयर में मैं नहीं कर सकती हूँ। तो गाइज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें, क्योंकि आप सब वीडियो देखते हैं, वीडियो को लाइक बिल्कुल भी नहीं करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं करते हैं। तो प्लीज़ गाइज़ वीडियो को लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो देखिए इसी तरह से मैंने एक ब्रेड बना ली है और अब मुझे दूसरी ब्रेड बनानी है। दूसरी ब्रेड के लिए भी सबसे पहले मैं बालों को सेट कर रही हूँ, कॉम्बिंग कर रही हूँ। फिर मैंने ये स्क्रंचीज़ का यूज़ किया है जिससे कि पॉनीटेल बिल्कुल सिक्योर हो जाए।
बहुत ही सुंदर ये वाला हेयर स्टाइल लगता है। बहुत आसान तरीके से आप इसे अपने भी कर सकते हैं या फिर किसी और के, अपनी बेटी के, किसी के भी आप ये वाला हेयर स्टाइल कर सकते हैं। इसकी लुक बड़ी अच्छी आती है इस ब्रेड की। जो हम सिंपल ब्रेड करते हैं उससे थोड़ी सी ये वाली ब्रेड अलग है। बिल्कुल पतली पतली हमें दोनों साइड से लेयर लेनी है। आप चाहे तो इससे भी पतली लेयर लेंगे ना तो और भी ज़्यादा अच्छी लुक आएगी। तो देखिए इस तरह से मैंने ये वाली दूसरी ब्रेड बनाई है। जशन के बाल इतने ज़्यादा लंबे हैं कि कोई भी हेयर स्टाइल करना मुझे बहुत ज़्यादा मुश्किल लगता है जब तक कि मैं अच्छी तरह से ऑयलिंग ना कर लूँ, टैंगल सारे अच्छी तरह से रिमूव कर लूँ, तब ही उसके बालों में मतलब ना तो उसके बालों में कोई रबड़ बैंड डलता है ना ही ब्रेड होती है, इतने हैवी उसके बाल हैं। तो देखिए गाइज़ लास्ट में ब्रेड की लुक कुछ इस तरह से आई है। होप गाइज़ आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर देना। तो चलिए गाइज़ अब मैं मिलूँगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।